modi आए थे तो उससे पहले क्या देश नहीं चल रहा था? rahul gandhi नहीं थे तो उससे पहले क्या देश नहीं चल रहा था? इंदिरा गांधी नहीं थी तो क्या देश नहीं चला था? जवाहरलाल नेहरू नहीं थे क्या देश नहीं चला था? मैं मैं ये जानना चाहता हूँ, हम में से ही तो कोई पैदा होके आया है। What do you mean by Modi? What
विपक्ष नहीं रह गया इसलिए modi ji.
do you mean by Rahul? What do you mean by Modi? हम हैं, हम हम बनाते हैं, हम एक अकेला सब पे भारी है। ये बेवकूफ़ जनता है जो उसको ये नहीं दर्शा सकती कि हम भारी हैं कि वो हम पे भारी है। ये हम नहीं दर्शा पा रहे। हम हम सिर्फ हिंदू हिंदू और जो है अन्य जो है सांप्रदायिकता पर जाकर जो है हम ये नहीं दर्शा पा रहे। अगर हमें अपनी नेसेसिटी, अपनी नीड और अपने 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 अपनी सहूलियतों के अनुरूप अगर हम अपने वोट का इस्तेमाल करें तो modi जी एक दिन भी नहीं जीत सकते। परंतु क्या है, वो हमें गुमराह कर देते हैं और जो है हम बहक जाते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान की जनता भावनाओं में बहने वाली है, भावनाओं में बह के जीती है। काम करने वाले की कोई वक़्त नहीं होती। आप अगर अभी आए हो न्यूज़ लेने के लिए, मेरी सुन रहे हो तो you are very good news man. अगर मेरी नहीं सुन रहे हो तो साला आया BJP वालों की सुनने, मेरा जवाब यही होगा। तो हम भावनाओं में बहने वाले लोग हैं, परंतु अगर साक्षरता में देखें कि जितनी बच्चे पढ़ रहे हैं ना, आज इतनी महंगाई की पढ़ाई पढ़ के भी तीस लाख, पचास लाख, एक करोड़, दो करोड़ खर्च करके डॉक्टर बनता है, वो बेचारा प्राइवेट ही करेगा। कितने प्राइवेटों को तुम जो है एडजस्ट करोगे? कितने प्राइवेटों को एडजस्ट करोगे?
अभी अभी एक सवाल ये और खड़ा होता है, अभी आपने कहा modi जी जो है मूर्ख बना रहे लोगों को, वो ये भी बात कहते हैं, उन्होंने तो ये तो कह दिया हम एक अकेला सब पे भारी, वो कहते हैं देश की जनता मुझ पे विश्वास करती है, लोग को मुझ पे उम्मीद है।
कोई कोई विश्वास नहीं करता। देखिए उसके शब्द को अगर सुनेंगे, हम लोग सुनते नहीं हैं। क्या है कि हम सुनते हैं तो हमारे कानों में से निकल जाती है। उसने कहा मैं अस्सी जन देश की जनता को राशन फ्री दे रहा हूँ, अस्सी करोड़ जनता को राशन फ्री दे रहा हूँ। अगर मेरा देश अगर मेरा देश कहीं उन्नति पर है, मेरी देश अगर उन्नति पे है, प्रगति पे है, और अगर हम भिखारी बन के अगर राशन ले रहे हैं तो आप मान लीजिए कि कितना बढ़िया देश उन्नति और प्रगति कर रहा है। ये आप स्वयं उसका निर्णय ले लीजिए।
तो modi नहीं तो कौन, सवाल तो ये भी खड़ा होता है, और इसका modi जी भी भरपूर
मैं हूं मैं हूं मुझ में भी वो क्षमता है, मुझ में भी वो क्षमता है, मुझ में भी वो क्षमता है, इस भाई में भी वो क्षमता है, इस भाई में भी वो क्षमता है। modi आए थे तो उससे पहले क्या देश नहीं चल रहा था? rahul gandhi नहीं थे तो उससे पहले क्या देश नहीं चल रहा था? इंदिरा गांधी नहीं थी तो क्या देश नहीं चला था? जवाहरलाल नेहरू नहीं थे क्या देश नहीं चला था? मैं मैं ये जानना चाहता हूँ, हम में से ही तो कोई पैदा होके आया है। What do you mean by Modi? What
लोग कह रहे विपक्ष नहीं रह गया इसलिए modi ji.
do you mean by Rahul? What do you mean by Modi? हम हैं, हम हम बनाते हैं, हम अगर मुझे अभी अभी मेरे मेरे साथी अगर मुझे मेरे को जो है प्रधानमंत्री बनाएंगे तो मैं भी वही काम कर सकता हूँ, मैं उससे बेहतर काम कर सकता हूँ। मेरे अंदर एबिलिटी होगी, इस भाई में एबिलिटी भी होगी, इन भाई में एबिलिटी होगी, इनमें एबिलिटी होगी, सब में एबिलिटी है। परंतु जब सत्ता मिलती है तो उसके साथ एबिलिटी काउंट होती है ना। मेरी क्षमता को, मेरे ऐसे ऐसे लोग साइंटिस्ट बैठे हैं, ऐसे ऐसे लोग डॉक्टर बैठे हैं जो जिनके नाम है उनसे भी ऊपर होंगे कहीं, परंतु उनको प्रोत्साहन नहीं मिल पा रहा, तो वो बेचारे गरीब।
अच्छा, बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को बैन कराने का क्या औचित्य है?
क्या कह रहे हैं आप? उनका ये कहना है इस पर कि वो देश विरोधी ताकतें हैं जो कहीं ना कहीं बीबीसी को सपोर्ट कर रही हैं।
अच्छा, वो कौन ताकतें हैं बताएं, बताएं। ईडी आपके हाथ में है, सीबीआई आपके हाथ में है, और फिर भी आपको नहीं कुछ पता कि क्या हो रहा है, कौन उनको सपोर्ट कर रहा है, वो नाम नहीं बताएंगे। जो चीज़ मोदी जी के खिलाफ है वो सारे हिंदुस्तान के, सारी दुनिया, बस, और वरना और हैं।
अरे एक चीज कल भी कल ना व्हाट्सएप पे मैं सुन देखो, मैं कल व्हाट्सएप पे देख रहा था, इसे क्या कहते हैं, क्या वो है, क्या इसको क्या बोलते हो आप, व्हाट्सएप की जो इसको यूनि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में मैं एक वीडियो देख रहा था कि एक बच्ची जो है, हमारी नौजवान बच्ची को जो है ट्रेन कर कर लाया गया है, वो ये बता रही है कि <clears throat> rahul gandhi ने लेफ्टिस्ट चाइना से मिलके और लेफ्टिस्ट लेफ्टिस्टों से मिलके कोई समझौता किया है और देश को बेच दिया।
व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी,
पहली बात मैं एक बात कहना चाहता हूं कि rahul gandhi कभी भारत सरकार का कोई अंग नहीं रहा, नंबर एक बात। नंबर दूसरी बात, वो एक साधारण एम पी रहा, उसके पास कोई ऐसा अधिकार नहीं कि वो जाकर किसी भी किसी अन्य देश और विदेशी ताकतों से जाकर किसी प्रकार का कोई समझौता या करार कर सके। परंतु क्या है कि ये यूनिवर्सिटी दिखा रही है कि rahul gandhi ने एक करार किया और उसको देश को बेच दिया।
तो क्या लग रहा है इसी यूनिवर्सिटी के बदौलत भारतीय जनता पार्टी यहाँ तक है?
तो मैं यही कहूँगा कि जितने भी मेरे नौजवान साथी हैं, जो मेरे भाई हैं, जो मेरे बच्चे हैं, जो मेरे बेटे हैं, वो सब अनपढ़ हैं, वो पढ़े लिखे नहीं हैं, वो सिर्फ किताबों को ही पढ़ना जानते हैं। देश को समझना, समाज को समझना, भाईचारे को समझना, अपने परिवार को समझना नहीं जानते हैं।
क्या कहेंगे आप, आप अंकल?
सर मेरे को ये कहना है कि ये कहना कि मोदी नहीं तो कौन, ये देश के प्रतिभा संपन्न लोगों के ऊपर वार है। हिंदुस्तान में एक से एक पढ़ा लिखा आदमी है, एक से एक संपन्न आदमी है और ज़्यादा क्वालिफाइड लोग ऐसे हैं जो एम पी बन सकते हैं, पीएम बन सकते हैं, एम एल ए बन सकते हैं। लेकिन ऐसे अनपढ़ लोगों को अगर बड़ी बड़ी कुर्सियां दे दी जाएंगी तो देश की जनता को ये सोचना चाहिए कि देश का क्या हाल होगा।